हमारे राम आ गए हैं।
कि मंदिर वही बना है जहां बनाने का संकल्प लिया था।
राम bharat की प्रतिष्ठा है, राम bharat का प्रताप है। हमारे प्रभु राम आ गए हैं। राम प्रवाह है, राम प्रभाव है, राम नेति भी है, राम नीति भी है।
जय श्री राम। आप देख और सुन रहे हैं Rajasthan AajTak. आज अलावा रामजी के कोई बात करने के लिए विषय ही नहीं है, किसी के पास नहीं है। आज रामजी की बात वो भी कर रहे हैं जो रामजी को नहीं मानते। पूरा विश्व रामजी की बात कर रहा है क्योंकि bharat ने रामजी की बात शुरू की। कल प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम हुआ और सैकड़ों पीढ़ियां, सैकड़ों लोग खत्म हो गए, हमारी पीढ़ियां खत्म हो गई इस दिन के इंतजार में कि ram mandir बनेगा। ram mandir बना, प्राण प्रतिष्ठा हुई। विश्व भर में जहां जहां सनातनी रहते हैं उन्होंने रैलियां निकाली, प्रदर्शन किए, खुशियां बांटी, मिठाइयां बांटी, पटाखे फोड़े। bharat में ऐसा लगा जैसे पहली बार इतने वृद्ध स्तर पर दीपावली मनाई गई। उत्साह मानो चरम पर था। जिस गली मोहल्ले से निकल जाओ, चौराहे से निकल जाओ, वहां के व्यापार संघ, मोहल्ला विकास समिति अपने अपने यहाँ कार्यक्रम करवा रहे थे, सुंदरकांड का पाठ करवा रहे थे, तो कोई रामलला के इस कार्यक्रम के इस आयोजन को बड़े स्क्रीन पर दिखाने की तैयारी कर रहे थे। भगवा झंडियां और बैनर खत्म हो चुके थे। चारों तरफ बैनर और झंडे लेने के लिए लोग दौड़ रहे थे। झंडे खत्म हुए तो अहमदाबाद से मंगवाए किसी ने, कहीं और से। वो लोग भी इस कार्यक्रम को देखने के लिए उत्सुक थे जो रामजी को नहीं मानते हैं, किसी और धर्म को मानते हैं। वो ये देखना चाहते थे कि ऐसा क्या है इस मूर्ति में, ऐसा क्या है प्राण प्रतिष्ठा में, या मोदी जी क्या कर रहे हैं। सबकी नजरें थी। और जब रामजी के प्रथम दर्शन हुए, आहा, मतलब अविरल अश्रुधारा बह निकली। खुद को रोक पाना मुश्किल था, सब भावुक हो गए, उसमें हम भी शामिल थे। मंदिर में कार्यक्रम चल रहा था और सबकी नजरें टीवी पर थी। कार्यक्रम समाप्त होते ही सुंदरकांड का पाठ शुरू हुआ और सुंदरकांड के बाद आरती। भीड़ धीरे धीरे बढ़ती चली गई। जैसे जैसे आवाज लोगों तक पहुंची माइक के द्वारा, और भीड़ इतनी हो गई कि मंदिरों में समाना मुश्किल हो गया, तो लोग बाहर भी बैठकर कार्यक्रम का आनंद ले रहे थे, रामजी के दर्शन कर रहे थे। घर पर सारे काम बंद थे, कई सारी दुकानें, ऑफिस बंद थी, केवल इसलिए कि रामजी के दर्शन करने हैं। सबकी नजरें टकटकी लगाकर अविरल अश्रुधारा निकालने के लिए तैयार थी कि टीवी पर कैसे दिखते हैं रामजी, मोबाइल में कैसे दिखते हैं। साक्षात ऐसा लगा कि रामजी ने दर्शन दिए, रामजी प्रकट हुए, अवतरित हुए। श्याम रंग के रामजी को देखकर ऐसा लगा अभी बोल पड़ेंगे और कहेंगे मैं आपके साथ हूं।
रोम रोम में, कण कण में राम जी हैं, लेकिन कल महसूस हुआ कि हाँ राम जी हमारे रोम रोम में है। जब राम जी के दर्शन हुए तो रोंगटे खड़े हो गए, खुशी से कुछ कह नहीं पाए। सैकड़ों लोग रोए, खुशी से आंसू बहाए, अपने आप से आंसू निकल गए थे। विदेशों में ढेर सारे लोग कार और बाइक पर झंडा लगाकर जय श्री राम बोलते हुए कार्यक्रम कर रहे थे। कितना अच्छा लग रहा था। विश्व में शायद ही ऐसा कोई व्यक्ति होगा जो ये सोचे, जो भगवा को पसंद करता है, जो राम जी को पसंद करता है, उसकी नजरें टीवी पर नहीं थी, उसकी नजर मोबाइल पर नहीं थी। jodhpur के हितेश सोनी, राधिका इंडस्ट्रीज, उन्होंने इस तरह से राम जी को अपनी भावनाओं में बताया। ram mandir को लोगों ने लकड़ी पर उकेरा, गत्ते पर, कागज पर, तीली से, कांच पर, चावल पर, हाथों में मेहंदी के द्वारा, टी शर्ट पर, सिर पर लिखा जय श्री राम, मंदिर गुदवाए। कहां नहीं थे राम जी। हर किसी ने अपने तरीके से राम जी को दिखाया, मंदिर को दिखाया। जगह जगह लोग राम दरबार का रूप धरकर बैठे थे। कहीं छोटे बच्चे तो कहीं बड़े भी। लोग उनके साथ वीडियो बना रहे थे, फोटो खिंचवा रहे थे। जैसे अरुण गोविल सड़कों पर निकलते थे, जिन्होंने रामायण में राम जी का रोल किया था, अभिनय किया था, लोग उन्हें असली के भगवान मानते थे, पांव छूते थे, सड़क पर लोग उनकी तरफ दौड़ते थे। वैसा ही हुआ जब छोटे या बड़े सड़क पर, मोहल्ले में, कार्यक्रम में कहीं राम दरबार बनकर बैठे थे। राम जी, सीता जी, हनुमान, लक्ष्मण जी, सभी लोग उनके साथ वीडियो और फोटो खींच रहे थे, वीडियो बना रहे थे, खुश हो रहे थे और ऐसा लग रहा था जैसे हम राम जी के साथ बैठे हैं। एक हैरानी वाला दृश्य मैंने और देखा था जब मैं ऑफिस से घर जा रहा था कि झोपड़पट्टी के बाहर सभी लोगों ने दिए जला रहे थे। झोपड़पट्टी वालों को भी पता था कि राम जी आज अवतरित हुए, आज प्राण प्रतिष्ठा हुई है। ऐसा लगा दीपावली आज है। मतलब ऐसा नहीं था कि जो पैसे वाले लोग हैं या जो इसका खर्च उठा सकते हैं उन्होंने ही दिए जलाए या लाइटिंग की थी। उन लोगों ने भी जो झोपड़पट्टी में रहते हैं, जिनको दो वक्त का खाना नसीब नहीं होता, वो भी अपने घर के बाहर दिए जला रहे थे। इतने सारे गीत भजन गाए गए राम जी के लिए जितने इतने सालों में नहीं गाए गए। सैकड़ों ऐसे लोगों ने गीत गाए जो बहुत बड़े लोग हैं, बहुत बड़ा पैसा लेते हैं, उन्होंने फ्री में गाए। और ऐसे लोगों ने गाए जिन्होंने कभी गाना गाया ही नहीं, भजन गाया ही नहीं, वो भी गा रहे थे, गुनगुना रहे थे। हर किसी ने अपनी तरह से राम जी के लिए खुशी जाहिर की। और तो और मुस्लिम महिलाओं और, और युवाओं ने भी राम जी के लिए भजन गाए, गाने गाए। राम जी जो कण कण में हम कहते हैं, वास्तव में हमें कल लगा कि जैसे चारों तरफ राम जी है। राम जी की बात की जा रही थी, राम जी के दर्शन करने के लिए आंखें टकटकी लगाए देखी जा रही थी। कोई काम नहीं था। किसी को भूख लगी थी तो वो टीवी के सामने से उठना नहीं चाह रहा था। किसी को जरूरी काम से जाना था तो वो उठ नहीं पा रहा था। उसको लगा सबसे जरूरी काम है राम जी के दर्शन करना। हर गली मोहल्ले में जहां से हम गुजरे ट्रैफिक जैम मिली और ढेर सारे लोग केवल झंडिये और फरिये बांधते मिले और कार्यक्रम के लिए मिठाई बांटते हुए मिले। हर किसी ने मिठाई बांटी, ऐसा लगा दीपावली आई। शाम को जब हम रास्ते से निकले तो हर तरफ दीपावली की तरह दीपक जलाए जा रहे थे, लड़ियां जलाई जा रही थी और चारों तरफ रोशनी थी। इतनी रोशनी मैंने दीपावली में भी नहीं देखी। और सुबह जब समाचार पत्र घर पर पहुंचा तो काफी मोटा था, क्योंकि सैकड़ों लोगों ने विज्ञापन दिए, लाखों करोड़ों के विज्ञापन, लाखों करोड़ों के वाहन बिके। और तो और लोगों ने अपने बच्चों की जन्मतिथि एक दिन पहले या बाद में थी, उसको 22 जनवरी को तय करवाया कि हमारा बच्चा इस दिन पैदा हो। कमाल नहीं हो गया? कौन इस तारीख का इंतजार नहीं कर रहा था? बच्चों के जन्म को लेकर भगवान के द्वारा तय की गई थी। राम जी ने कहा था कि एक दिन बाद में या पहले हो तो ये तारीख मेरे साथ व्यवस्थित करना, मेरे साथ रखना। बच्चों का जीवन क्या होगा जब उनको बताया जाएगा कि जिस दिन राम जी की प्राण प्रतिष्ठा हुई थी उस दिन तुम इस दुनिया में आए थे। ऐसा लगा जैसे राम जी के साथ ये बच्चे इस दुनिया में आए हैं। राममयी, कण कण में राम, रोम रोम में राम, हवा के हर झोंके में राम, हर बात में राम। बरसों बरस तक इस तारीख को याद किया जाएगा। ram mandir की इस प्राण प्रतिष्ठा को याद रखा जाएगा। और मैं उन लोगों से कहना चाहूंगा जो कहते हैं कि मंदिर अभी पूरा नहीं बना तो कार्यक्रम क्यों किया, ऐसी क्या जल्दी थी। ये कहने वाले वो लोग हैं जो राम जी को मानते ही नहीं है। तो मैं उनके लिए एक बड़ा उदाहरण दूंगा। बाड़मेर जिला था पहले, बालोतरा जिला है, उससे 13 किलोमीटर दूर नाकोड़ा तीर्थ स्थान है। नाकोड़ा तीर्थ स्थान में 35 साल पहले जब मैं पहली बार दर्शन करने गया था तब मंदिर का कार्यक्रम चल रहा था, यानी कि निर्माण चल रहा था और आज भी चल रहा है। और वहां के निवासी, वहां के लोग जो पैसा लगा रहे हैं वो कहते हैं यहाँ हथौड़ी और छैनी को हम कभी बंद नहीं होने देंगे, यानी कि निर्माण चलता ही रहेगा। इसका क्या मतलब है? वो मंदिर अधूरा है? मंदिर अधूरा नहीं है, आपकी जानकारी अधूरी है। दिमाग में कोई केमिकल लोचा है, उसको ठीक कीजिए। मंदिर सही समय पर बना, प्राण प्रतिष्ठा सही समय पर हुई, मंदिर बन चुका है। यूं तो अब निर्माण होता ही रहेगा। इसका क्या मतलब है? अगर 50-100 साल निर्माण होगा तो मंदिर पूरा नहीं हुआ। नाकोड़ा इसका सबसे बेहतरीन उदाहरण है। आप आज चले जाइए, 10 साल बाद वापस जाना, वहां निर्माण होता हुआ दिखेगा। 30 साल बाद फिर जाना, आपको निर्माण होता हुआ दिखेगा। मंदिर पूर्ण हो चुका है। जिन जिन लोगों ने मंदिर पूर्ण नहीं हुआ या हम नहीं जाएंगे कहा, उनको बहुत पछतावा होगा, काश उन्होंने दर्शन किए होते, वहां गए होते। बाहर भीड़ में बैठ गए, सम्मानजनक स्थिति से दूर हो गए, बेइज्जती करवा ली।
जाना था। जीवन भर पछताएंगे जब वो टीवी पर समाचार देखेंगे, जब यूट्यूब पर देखेंगे, जब वो वीडियो आएंगे, खबर आएगी, फोटो आएगी, वहां आप नहीं होंगे, बाकी सभी लोग थे, सबका सम्मान हुआ। इस पल का इंतजार किसने कितने सालों नहीं किया होगा, लेकिन आपको जरूरत नहीं थी। और अब आज जीवन आप पछताते रहेंगे, रोते रहेंगे कि राम जी के दर्शन वहां जाकर किए होते, हमें सम्मानपूर्वक बुलाया था तो ज्यादा अच्छा होता। राम जी की बात है, भगवा की बात है, आपको जरूर अच्छी लगी होगी। लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब जरूर करें। मैं समय समय पर इसी तरह आपके सामने लगातार आता रहूंगा। इजाजत चाहूंगा, आज्ञा चाहूंगा। जय श्री राम, जय हिंद, जय bharat.
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें।